नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, आज की पाठशाला में हम चित्र देखेंगे और चित्र को पहचानेंगे और चित्र का जो पहला अक्षर है उसे हम गोल करेंगे। हमें चित्र देखना है, उसे पहचानना है चित्र क्या है और उस चित्र के नाम को हम गोल करेंगे। चित्र देखकर सही अक्षर चुनो। तो हमारा पहला चित्र क्या है? कप। कप में हम क्या करते हैं? सुबह चाय पीते हैं, है ना? तो कप हम कैसे लिखते हैं? क प। तो ये जो कप लिखा है इसे हम सर्कल कर देंगे, गोल कर देंगे, ठीक है। दूसरा चित्र क्या दिखाई दे रहा है? देखो देखो, पहचान में आया किसी को? नहीं। ये है अदरक। मम्मी सुबह चाय बनाती है ना, तो मम्मी चाय में अदरक डालती है। तो ये क्या है बच्चों? अदरक। तो अदरक का पहला अक्षर क्या आएगा? अ। तो अ कहाँ लिखा है? देखो ये अदरक। तो हम क्या करेंगे? अदरक को सर्कल कर देंगे, गोल कर देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद कौन सा चित्र है? देखो बच्चों, अरे इसमें तो बहुत सारे फल हैं, आम, केला, अंगूर, संतरा, है ना। ये क्या है? फल का चित्र है। किसका चित्र है? फल। तो फल कैसे लिखते हैं? फ और ल। तो फ और ल कहाँ लिखा है? ये देखो, फ ल, फल। तो हम फल को सर्कल कर देंगे। तो हमने क्या किया बच्चों? चित्र को देखा और सही नाम को हमने सर्कल कर दिया, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। अब बच्चों ये देखो कौन सा चित्र दिख रहा है? आम, खट्टा मीठा आम। तो आम हम कैसे लिखते हैं? आ और म। तो यहाँ पे आम कहाँ लिखा है? ये देखो, हम क्या करेंगे? आम को सर्कल कर देंगे। ये देखो मैं कर रही हूँ, ऐसे ही आपको करना है, ठीक है। अब दूसरा चित्र क्या है? देखो ये बादल का चित्र है। आकाश में बादल होते हैं ना, वो है। तो बादल हम कैसे लिखते हैं? बा द ल। तो यहाँ पे बादल कहाँ लिखा है? देखो ये तो कप है और ये क्या है? बादल। तो हम बादल को सर्कल कर देंगे, ठीक है। ये देखो जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही आपको करना है। तो बच्चों यहाँ पर हमारी पाठशाला समाप्त होती है। आज हमने क्या किया बच्चों? हमने चित्र को देखा और उसका सही नाम क्या है उसे हमने सर्कल किया है। तो आप बच्चों को क्या करना है, चित्र बनाना है। चित्र बनाने में आप अपने मम्मी पापा या दीदी भैया की मदद ले सकते हो और बाकी का काम आपको करना है। चित्र आपको ध्यान से देखना है और उसका जो सही नाम है उसे हमें सर्कल करना है, गोल करना है। ठीक है बच्चों, तो आज की पाठशाला यहीं समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।